CM College English Literary Society द्वारा ने परिफेक्च में अंग्रेजी भासा सिक्षन पधती बिशाय पर सेमिनार आयोजित किया गया बर्तमान समय में अस्नुत्कर करने के बाद भी छात्रों की भासा समूचित पकर नहीं हो पाती है जिसका कुछ दोस हमारी सिक्षा पधती का भी है अंग्रेजी भासा की महता शर्वादिक एभम शर्वकालिक है आज सिमिनार भासा सिक्षन पधती की दिशा में एक सार्थक पड़ियास है उक्तबाते सिम कॉलेज दर्भंगा के स्थापना दिवसामारों दोस्जरिकीस के अफसर पायोजित महाविद्याले के इंग्ली लिटरेरी सोसाइटी के तत्वाद्हान में नए परिफेक्ष में अंग्रेजी भासा सिक्षन पधती बिसे सिमिनार के मुख वक्ता के रुप में महाविद्याले के पुर्व अंग्रेजी के परधैपक डॉक्टर अम्रेद्र शर्मा ने कहा रोने खा कि भासा सिखने का मतलब छात्रों की सुद्ध सुद्ध बोलने लिखने सुनिने तथा पढ़ने की चारुदच्षता प्राप्त होना है अंग्रेजी भासा ग्यान स च्छात्रों में शमा लोचनातमक दिष्टी कौन का विकास हो जिसके लिए काटून के माध्यम से भी उनकी भासा की कुषलता को मिक्सित करना लाबदायक होगा भासा हमारी बुनियाद है जिसके माध्यम से हम साहित को बहतर समझ पाते हैं आज भासा के बिना शम्भ्रांत लोगों में भी खोखला पर दिखता है आज स्थापना दिवस समारों 2021 के तहत महविद्याले के अंग्रेजी भाग में संचालित इंग्लिस लिटरेरी सोसाइटी के तत्वाब्धान में एक सेमिनार कायजन किया गया जिसका बिशे नए परिपेक्ष में अंग्रेजी भासा अध्यान था और जिसमें मुख्य वक्ता के रूप में डाक्टर अमरेंद्र सर्मा जो सीम कले दर्भांगा के पूरवरती शिक्षक हैं अब कासप्राप और कई देशों में उन्होंने बहुत लंबे समय तक अंग्रेजी भासा साहित शिक्षन का कार्ज किया है उन्होंने आज मुख्य वक्ता के रूप में अपने महकुर्ण बयान छात्रों के बीच ऑफ-लाइन माध्यम से रखा शाथी आज मुख्य अतिथी के रूप में सियम कोले दर्वंगा के अवकास प्राप्त शिक्षक प्रोफिसर गोखुला नंद चौधरी जो महाविद्यालेक अंग्रेजी विभागा अध्यक्षर है और काफी लंबे समय तक उन्होंने यहीं से अपना अध्यापन कार्ज शुरू किया और यहीं पर वे अवकास गरहन कि काफी लंबे समय तक अन्भव को उन्होंने रखा साथी साथ उन्होंने भासा अंग्रेजी भासा के शिक्षन पद्धरती पर भी अपने विचार को व्यक्त किया आज के इस कार्जक्रम की अध्यक्षता महाविद्यालेक प्रधानाचार क्रप्षव विश्वना जहा ने अंग्रेजी विभागा अध्यक्षा प्रोथेसर इंद्राज्ण हने किया जबकि मंजुडाय प्रफेसर मंजुड़ाय ने जो अंग्रेजी लिटेरी सौसाइटी की अध्यक्षा हैं उन्होंने अतितियों का स्वागत किया पाड्रक्रम का संचालन किरिति कनओडिया तथा तकनीकी सहयोग डक्टर तनीमा कुमारी ने किया इसमें मुख रूप से अभी असनातक उत्तर की परिक्षा चल लही है इसलिए असनातक के शात्र और कुछ शिक्षक इस कालक्रम में उपस्थित हुए काफी उप्योगी मैं समझता हूं कालक्रम रहा और शात्रों पर इससे का